दोस्तो सेहत सबंदी प्रोग्राम दे विच तवाड़ा स्वागत है असी अच तवाड़ान जार रहे हैं जलंदर देख मशुहूर डॉक्टर डॉक्टर युगे सचदेवाजी दे नाल जो की आवरवेधिक पद्धिती दे नाल गुर्दे दी बिमारी दा इलाज करते हैं गुर्दे दी बिमारी दे लगपग वीक रोड मरीज ने सारे विशविच चीना दी गिंती हर साल दल साल वदी जा रही है ते ये मुख रूप विच शूगर रते बीपी दे मरीजानों एफेक्ट करती है जिस करके गुर्दा एक पे आनक रोग है मुख रूप विच गुर्दे साड़े शरीर विचों विशाले परदार्थ जिमें बलड यूरिया, क्रिटने नों बार कडंदा काम करते है जो डॉक्टर साब एक गुर्दा रोग हुन दे है एदे मुख कारण की हुन दे है मैक्सिमम मरीजान दे विच गुर्दा रोग विच बलड फ्रेशर ते शूगर दो मुख कारण ने है जिनना करके मरीज दे गुर्दे खराब हुन दे है इस तो इलावा बहुत ज़्यादा दर्दियां दोईयां खान नल भी साड़े गुर्दे खराब हो सकते है कई बार शरीर ची यूरिक एसिड वदना बार बार पिशाब दी इन्फेक्शन होना अते होर कई कारना करके भी गुर्दे ते असर हो जानदा है कुछ मरीजां दे विच एपीडी दर पीडी याँ हैरिडेट रिवी ट्रेवल करती है गुर्दा रोग दे विच मुख रूप चे की की लक्षर ना मुख रूप विच बीपी ते शूगर दे मरीजां विच पशाब विच चिटे रांग दी चाहगाउनी शुरू हो जानदी है जिसनू असी प्रोटीन यूरिया कहने है इस तो इलावा मरीज नू पोखना लगना उल्टी दा मान करना पेट बार-बार खराओं होड़ना इवी गुर्दा रोग दे लच्छन हो सकते है शरीरी कमजोरी एक मेन लच्छन है मरीज नू तो रदे होई साच चड़दा है उस विच खून दी कमी आ जानदी है क्योंकि गुर्दे तो जड़ा रित्रोपाइटेन हार मुन सक्रीट होंदा है वो खून बनाऊन दा काम करदा है उस तो जो जो अड़्वांस टे ते रोगी पहुन जानदा है तो उधे हथां ते पैरां ते सोजाओनी शुरू हो जानदी है उधे चेरे उपर सोजा जानदी जिस नाल मुरीज दे चमडी दा रांगे काला पैना शुरू हो जानदा जादा जानकरी ले समपरेक करो 97, 87, 77 नमबर एकवरी फिर नोट कर लो 97, 87, 77 पहलियां दो यां तिन स्टेजिस दे वेच मुरीज विच गुर्दा रोग दिल अच्छन कुछ कट होंदे है उधे पिशाब चिचा गवनी शुरू हो जानदी है अते इस तरह दे छोड़े रक्षन होंदे है जिनना नो असी परहेज अते दोईयां नल पूरी तरह नल कंट्रोल कर रहें आते मरीज इस तो बाद अपनी सेतमन्द जिंदगी बतीत कर सकता है हर मरीज नो गंबीर ता नल जांच करन तो बाद असी इस नतीज़े दे पहुंच सकते हैं कि इस नो डायलसेज दी जरूरत है या नहीं पर डायलसेज दा मुखरूब विच कम है के खून नो साफ करना कई वारे हफते विच दो तो तिन वरी तक करवाना पैस सकता है पर जे मरीज डाक्टर नियां पूरी सला दे उपर चाल दे हुए द्वाईयां अते अपनी खुराक दे उपर कंट्रोल रखे ता इस तो काफी हद तक बचया जा सकता है या इस नो बहुत दूर तक जिमें 10-15 सार तक डिले किता जा सकता है देखो जी गुर्दा रुगगी विच खुराक एक बहुत ही मत्तपूरन पार्ट है जे मरीज डाक्टर दे दसे अनुसार अपने खान पांदा ख्याल रखदा है ता ओ बहुत हद तक अपने गुर्दे दी बेमारी नो अडवांस ते जाननो रोक सकता असी मरीज नो कहने है कि उन्हों अपने ब्लड प्रेश्यर रते शूगर नो बहुत जादा कंट्रोल च रखना चाहिदा है ताकि वो गुर्दे दे उत्ते मारक असर ना कर सके इन गुर्दा फैल होंते आरवेधिक पद्दती दे बेच कटियां कटियां दवाइगा असरदार है आरवेधिक दवाइचंगों गुर्दा फैल दे हीमारीज विच पाहती अच्छा असर करती है जन्हां विचों मुक्खृूप विच पुनर नवा केने जेडी के गुर्दियां दे फिल्टर करन दी शक्ति नो बदाउं दी है इस तो इलावा वरुन है जिस दे विच असी केनने के ओ गुर्दियां दे विच आउक्जलेट दी मातरा नो ठीक रख दी है गोखरू जिड़ा आम पाफशाज जिन्हों से पकड़ा केनने है एक बहुत ही असरदार दवा है जेडी के मरीज दे शरीर विच एक्स्ट्रा पाणी नो बार कड़ दी है अते सोज दी मातरा नो ठाउं दी है गुलो साड़े कराच आम पाई जान दी है ओवी ये दिच बहुत असरदार दवा है अते गुर्दे मरीज विच रसायन वरगा कम करती है इस तो इलावा कासनी एक बहुत अच्छी ड्रग है जेडी के जदो गुर्दे मरीज विच बहुत ज्यादा साधियां तकलीफा उनियां शुरू हो जान दी है ता उदे विच बहुत असरदार है अते एक्स्ट्रा मातरा विच शरीर विच पानी नहीं कठा होन दे इस तो इलावा भी बहुत सरीयां आयरवेदिक दवाईयां जीना नो इस्तेमाल कर दे हुए असी गुर्दा रोगगी नो बहुत साल तक डायलसेज नो बचा सकने है य आयरवेद दे अनुसार गुर्दा रोगदा इलाज संभव है इसनो एलोपैथी दे नाल नाल ही चलाया जानदा है मरीज नो आयरवेद दे इलाज नाल मरीज नो दस तो पंदरा साल तक डायलसेज तो बचाया जा सकता है अते इस दोरान वो अपने जीवन नो बड़े सेत म सततर स्तानवे असी सत्विंजा सतर सततर